दोस्तो आज के वीडियो में मैं आपको चिंचवार के दो देवस्थान की कुछ जलकिया दिखाने वाला हूँ स्री मोर्य गोसावी टेंपल चिंचवार और यह है स्री मंगल मुर्ती वाड़ा दोस्तो आज की वीडियो में हम ये दोनों देवस्तान स्री मोर्या गोसावी टेंपल स्री मंगल मुर्ती वाड़ा की कुछ जलकिया देखने वाले हैं ये दोनों देवस्तान चिंचवाड देवस्तान ट्रस्ट के अंदर आते हैं चिंचवाड में ये चाप्टे कर चोक है और यहीं से आधा किलोमेटर पाज स्री मोर्या गोसावी मंदिर है इदी आप ठेवर की साइड से आ रहे हैं तो पावना निदी पर बने हुए दनेश्वर विस से आप आ सकते हैं ये है स्री मोर्या गोसावी टेंपल का प्रिवेश द्वार अभी हम चलते हैं मंदिर को देखने के लिए अंदर चलने पर यहाँ पर दोनों तरफ काफी सारी दुकाने हैं जहां से आप प्रिसाद ले सकते हैं दोस्तों स्री मोर्या गोसावी मंदिर, मंगल मूर्ती वाड़ा, स्री छेतर मोर्गाव टेंपल, स्री छेतर स्री टेक और स्री छेतर थियूर इन सभी को चिंचवाट देवसान ट्रस्ट मैनेज करता है यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब दिस चैनल और बैल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें मंदिर में जाने से पहले ये है चिंचवार देवस्थान ट्रस्ट का कारयाल है ये मंदिर चिंचवार देवस्थान ट्रस्ट के अंदर आता है कारेले में आप मंदिर के लिए दान दे सकते हैं और देवस्तन ट्रस्ट से रिलेटेड कुछ इंक्वारी भी कर सकते हैं इस कारेले में आपको सरी मोर्या गोसावी रिलेटेड सारी पुस्त के सीडीज, वीडियोज आदि मिल जाएंगे ये देखी यहाँ पर काफी सारी पुस्त के हैं इन पुस्त को में सरी मोर्या गोसावी के बारे में संपूर्ण जानकारी दी गई है आप यहाँ से ये पुस्त के खरीज सकते हैं जिन से आपको सरी मोर्या गोसावी के बारे में सारी जानकारी मिल जाएंगे स्री मुर्या गोसावी टेंपल चिंचवार में पावना निद्धी के किनारे पर है यहीं पर स्री मुर्या गोसावी ने संजीवन समाधी ली थी चिंचवार में मुर्या गोसावी टेंपल एक देवस्थान है इस देवस्थान का काफी बड़ा महतु है माना जाता है कि भक्तो जारा मांगी होई इक्षा यहाँ पर जरूर पूरी होती है सिरी मुर्य गोसावी महराज ने 1561 में संजीवन समाधी ली थी उस समय उनकी आयू 186 बर्सकी थी समाधी लेने के बाद उनके पुत्र चिंता मणी ने गुफा के उपर एक मंदिर बनवाया और इसका निर्माण इस तरीके से किया स्री गणेस की मूर्ती स्री मुर्य गोसावी के सिर के ठीक उपर होगी यह मंदिर पत्थर से बनाया गया है दोस्तो इस वीडियो में मैंने मंदिर को अंदर से नहीं दिखाया है बट मंदिर के अंदर जाके काफी अच्छा नुवाब होता है दोस्तो जब मैंने स्री मुर्य गोसावी समाधी मंदिर के दर्सन किये तो उसका नुवाब मैं सब्दों में बियान नहीं कर सकता स्री मोरिया गोसावी की समाधी के लबा यहां पे चिंतावनी महराज, नारेन महराज और धर्नीतर महराज की समाधी भी है मोरगाम के मयूरेसवर ने स्री मोरिया गोसावी को आसिवा देते हुए कहा आपकी आने वाली साथ वीडियो में मेरा अंस होगा इसी लिए इन सभी सब्त पुर्सों की समाधियां सिरी मोर्या गोसावी की समाधि के पास मौजूद है दोस्तो नूरिया होटल के सामने ये पापना निदी पर धनेश्वर विरीज है सैट में ये रास्ता जाता है सिरी मोर्या गोसावी मंदिर के लिए और राइट सैट में ये रास्ता जाता है मंगल मुर्ती वाड़ा के लिए सामने है स्री धनेश्वार महादेब मंदिर और ये सामने की तरफ है स्री मंगल मुर्ती वाड़ा ये वाड़ा का एक बुर्ज बना हुआ है स्री मोर्या गोसावी बगवान गणेश के सबसे बड़े भक्त थे और वो इसी वाड़े में रहा करते थे ये बड़ा लगबग 400 साल पुराना है इस वाड़े में मंगल मूर्ती की मूर्ती है जो स्री मोर्या गोसावी को मोर्गां में करहे नदी में मिली थी और यहीं पर ही कोठारेश्वर और एक और भगवान गनेश की मूर्ती है मंगल मूर्ती वाड़ा में जाने के लिए दो गेट हैं ये है फस्ट गेट मंगल मूर्ती वाड़ा में मंदिर के सामने एक बड़ा होल है जो लकड़ी से बना है इसमें ग्लास के लैम्प और जूमर हैं वो वैसे ही दिखाई देते हैं जैसे मस्तानिवाई के महल में हैं ये वाड़ा का दूसरा गेट है स्री मुर्या गुसावी के बाद उनके उत्रादीकारी इस वाड़ा में रहा करते थे ये वाड़ा काफी महत्पून है क्योंकि चत्रपती सिवाजी महाराज भी इस वाड़ा में आये थे धार्मिक प्लेस होने के साथ साथ इस वाड़े की वास्तुकला भी काफी सांदर है और आज भी ये वाड़ा अट्रेक्शन का कैंदर है दोस्तो इसी वाड़ में चिंच्वाड देवस्थन ट्रस्ट का कार्याले है चिंच्वाड देवस्थन ट्रस्ट अपने सारे फेस्टिवल्स इसी वाड़े के अंदर मनाता है इस वाड़े को देखने का नुवह काफी अच्छा रहा यदि आपने अभी तक इस वाड़े को नहीं देखा है तो आप मंगल मुर्ती वाड़ा को जरूर देखने के लिए जाए ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताए और मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक्यू वेरी मच